प्यारे दोस्तों जब आप और हम सोते हैं तो आग बंद करते हैं और नीन लेते हैं इंसान की जिन्दगी की एक तेहाई बाग सोने में ही गुजर जाता है लेकिन इंसान इस पर कभी गोरो फिक्र ही नहीं करता और कभी सोचना ही नहीं कि आखिरी नीन होती क्या है चंद घंटों की नीन इंसान को लेना बहुती जरूरी है कोई इंसान इस जरूरत से बेनियाज हो सकता है बेहोशी में भी इंसान अपने आप से अपने अमल से खुदरती माहोल में जबकि बेहोशी एक मर्ज है और इसमें इंसान को ओश्मे लाना पड़ता है दोस्तों, नीन को आदी मौद भी कहा गया है कुराने पाक की आयत है जिसका तर्जुमा है तमाम तारिफें उस जाद के लिए है जिसने इंसान को पेदा किया और मौद के बाद फिर से जिन्दा किया इसलिए कहा जाता है नीन भी आदी मौद है दोफ्तों ये दुनिया का दस्तूर है जो इस दुनिया में आया है उसको जाना जरूर है इस दुनिया में जितनी भी चीज अल्लह पाक ने बनाई है वो एक कुछ वक्त के लिए बनाई है जो बस एक मक्सूस वक्त के लिए अपना काम कर रही है कुरान पाक में कुछ इस तरह से आया है वो जाद जिसके मौत और जिंदगी को बनाया है ताकि तुम्हें आजमाया जाए तुम में से जादा जद्दो जहत कौन करता है और वही बख्षने वाला और इजद वाला है यह सूरे मुल्क का दर्जुमा है अल्ला ने मौत को अजल से ताबे फरमाया है जिसका मम्नून है किसी चीज का मुकरर वक्त जो किसी कीमत पर न टले जिसका होना जरूरी है दोस्तों मोत का कोई ना कोई बहाना जरूर होता है इसके माइने है जब भी किसी इंसान के मोत की खबर मिलती है तो उसके साथ कोई ना कोई बहाना जरूर जुड़ा राता है यानि कोई एक्सिडेंट से मोत हो गई कोई पानी में डूप कर मर गया तो आईए देखते हैं रात के वक्त जल्दी से उटना मोद का सबब केसे बन सकता है इसके बारे में तजुर्बागार का कहना है जब इनसान रात के वक्त अपनी हाज़तों के लिए उटता है इसके पीछे एक आथ सा भी हो सकता है यानि जो लोग पानी पीने पेशाब जाने के लिए अपनी हाज़तों को पुरा करने के लिए रात के वक्त अपने बिस्तर से उट खड़े होते हैं उन्हें चाहिए उटने के बाद जैसे आँख खुले तो एक मिनट के लिए आखे खोल कर लेटे रहें उसके आदे मिनट के बाद बिस्तर पर बेटे रहें इसके बाद बिस्तर पर टांगे लटका कर बेटे रहें जैसे कोई पलंग वगेरा पर सो रहा है तो अपनी टांगों को नीचे लटका दें इस पूरे काम को करने में साड़े तीन मिनट का वक्त लगेगा तो यहां काम करना आपको अचानक आने वाली मौत से बच्चा सकता है जब इंसान नीन से एक धम से उठता है तो उसका blood pressure हाई होता है बहुत तेजी speed से blood circulation अपनी body में चलता है तो दिल में जब blood circulation बहुत तेजी के साथ दिल से आता है और जाता है तो तेज दबाओ के कारण दिल पर जोड पड़ता है जिससे heart attack आने का कतरा 100% रहता है तो दोस्तों गोर्व फिक्र करके जब भी आप अपने बिस्तर से उठें तो एकदम से न उठें हमारे बताईव तरीके से आप follow करें अचनक आने वाली mode से आप बच सकते हो अगर दोस्तों वीडियो पसंद आजाए तो लाइक कर दीजेगा